जय हिंद, स्वागत करता हूँ आप सभी की हमारे अपने यूट्यूब चैनल Soldiers Armytayari पर। तो शाम के सात बज चुके हैं और आ चुका हूँ मैं आपके बीच आज की इंडियन आर्मी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की क्लास को लेकर। आज जो हम लोग देखिए सोल्जर जीडी का बीईजी सेंटर किरकी का पेपर करने वाले हैं। ये जो है अपना देखो ड्यूरेशन सिक्सटी मिनट जो बेसिक डिटेल्स होती हैं वही दी गई हैं। Maximum marks one hundred, passing marks thirty five, ये बेसिक जानकारी होती है, आप सब जानते हैं। तो चलिए आज की पेपर को शुरू कर लेंगे, आज की क्लास को जो है शुरू कर लेंगे। सभी कोई क्लास के एंड तक जरूर बने रहेगा। उससे पहले सबको जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ, और जो भी हमारे इस क्लास को अटेंड कर रहे हो वो जल्दी से लाइक बटन को प्रेस करिए, और जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज जो हमारा देखो सेक्शन ए से सेक्शन ए होगा, सेक्शन ए से शुरुआत करेंगे, जिसमें कि आपके देखो जनरल नॉलेज के प्रश्न होंगे क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पंद्रह तक। सामान्य ज्ञान के प्रश्न होंगे प्रश्न क्रमांक एक से पंद्रह तक। क्या दिया हुआ है देखो कि Thar desert is located in which country, Thar रेगिस्तान किस देश में स्थित है? इजिप्ट में है, नेपाल में है, मंगोलिया में है या भारत में है? जो आपका थार रेगिस्तान है वो निम्न में से किस देश में स्थित है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए जो थार रेगिस्तान है कहाँ पे है, तो लगभग सबको जान रहा है। राइट आंसर क्या होगा, तो option number D Bharat. Thar रेगिस्तान कहाँ पर है, तो ये स्थित है भारत में। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि the author of Anand Math was, Anand Math के लेखक कौन थे? व्योमेश बंकिम चंद्र चटर्जी, शरद चंद्र चटर्जी, एस सी बोस या फिर रविंद्रनाथ चटर्जी। निम्न में से कौन जो है देखो आपके आनंद मठ के लेखक थे? तो देखिए आनंद मठ के लेखक के रूप में जाना जाता है बंकिम चंद्र चटर्जी जी को। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो option number A Bankim Chandra Chatterjee. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who was the second president of India, Bharat के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? Doctor Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain, doctor V V Giri या फिर देखो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निम्न में से कौन जो है देखो भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। तो भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे, तो वो हैं देखो आपके यहाँ पे doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Right answer क्या हो जाएगा, तो option number A doctor Radhakrishnan. चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर है, India got freedom in the year, Bharat सन में स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ छियालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस में, उन्नीस सौ पचास में या उन्नीस सौ सैंतालीस में। भारत जो है कब आज़ाद हुआ था, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए जो भारत है कब आज़ाद हुआ था, तो भारत आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी नाइनटीन फोर्टी सेवन, उन्नीस सौ सैंतालीस। चलिए अगले क्वेश्चन को करेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि is the capital of Jharkhand, Jharkhand राज्य की राजधानी है लखनऊ, रांची, इलाहाबाद या जमशेदपुर। निम्न में से जो झारखंड राज्य की राजधानी है वो क्या है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए झारखंड राज्य की राजधानी क्या है, तो झारखंड राज्य की राजधानी के रूप में जाना जाता है रांची को। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी रांची। ठीक है, झारखंड राज्य की राजधानी क्या है, तो झारखंड राज्य की जो राजधानी है वो रांची है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि Dhyanchand is associated with which sport, Dhyanchand का संबंध कौन से खेल से है? बेसबॉल से है, हॉकी से है, क्रिकेट से है या टेबल टेनिस से है? जो ध्यानचंद है वो निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो चलिए सबको आंसर करिएगा कि ध्यानचंद का जो है संबंध किस खेल से है। तो देखिए, तो जो ध्यानचंद है उनका जो संबंध है किस खेल से है, तो ध्यानचंद का जो संबंध है वो देखो आपका है, चलिए जल्दी से आंसर करिएगा, हॉकी से है, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो option number B hockey. Dhyanchand का संबंध किससे है, तो हॉकी खेल से है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है question number seven, the electron was first identified by, electron की खोज सबसे पहले ने की, जेम्स चाडविक ने, जे कैपिलर ने, जे जे थॉम्सन ने या फिर डी रदरफोर्ड ने। निम्न में से किसके द्वारा जो है देखिए आपका सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो लगभग आप सबको पता होगा राइट आंसर क्या है, बहुत बार आप सबने पढ़ा है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन की जो खोज है किसने की थी, तो जे जे थॉम्सन के द्वारा जो है देखो आपका इलेक्ट्रॉन का खोज सबसे पहले किया गया था। राइट आंसर क्या होगा, तो option number C J J Thomson. चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है कि the first battle of Panipat was between, Panipat का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ, बाबर और इब्राहिम लोदी, अकबर और हेमू, महाराणा प्रताप और बाबर, या फिर शेरशाह सूरी और अकबर। निम्न में से किसके किसके बीच जो है देखो आपका पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए पानीपत का प्रथम युद्ध किसके किसके बीच हुआ, तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध है ये हुआ था देखो आपका बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए बाबर और इब्राहिम लोदी। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर नाइन है कि which is the largest bird in the world, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, मोर है, शुतुरमुर्ग है, अल्बाट्रॉस है या फिर ईमू है। निम्न में से विश्व की सबसे बड़ी पक्षी कौन सी है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखो विश्व की सबसे बड़ी पक्षी कौन सी है, तो विश्व की जो सबसे बड़ी पक्षी है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी ऑस्ट्रिच। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी ऑस्ट्रिच। जिन्होंने अभी तक क्लास को सेशन को लाइक नहीं किया वो जल्दी से लाइक बटन को प्रेस करिए, उसके साथ साथ शेयर करिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ, और जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो ऑस्ट्रिच हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर टेन है, Delhi is located on the banks of which river, Delhi किस नदी के तट पर स्थित है, यमुना, सरयू, गंडक या गोमती। चलिए सबको बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, दिल्ली जो है किस नदी के तट पर स्थित है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखो दिल्ली किस नदी के तट पर स्थित है, तो जो दिल्ली है ये देखो आपका स्थित है यमुना नदी के तट पर। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए यमुना। आज जो आपके थर्टी क्वेश्चंस होंगे इनमें से आप सभी का टारगेट ट्वेंटी एट क्वेश्चंस का है, ठीक है। बहुत बार मैंने आप सभी को ये क्वेश्चंस पढ़ाए हैं तो सबको ही बताइएगा, ठीक है। सारे सारे क्वेश्चन देखो पढ़ाए हुए ही आए हैं, तो सभी का टारगेट देखो twenty eight out of thirty है, सबको ट्वेंटी एट स्कोर जरूर करेगा, ट्वेंटी एट के नीचे कोई भी नहीं आएंगे। ये पुराने बच्चों के लिए है, जो नए हैं उनके लिए नहीं है, जिनकी पेपर अभी होने वाली है ये उनके लिए है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखो आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हु इन्वेंटेड बाईसाइकिल, साइकिल का आविष्कार किसने किया था, कार्ल वॉन, यहाँ पे दिया हुआ है बैरन कार्ल फॉन डेरिस, या फिर देखो आपकी फ्रैंकलिन के द्वारा, या जेम्स रिटी के द्वारा, या डनलप के द्वारा। निम्न में से किसके द्वारा जो है देखो आपका साइकिल का आविष्कार किया गया था, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए साइकिल का जो आविष्कार है वो आपका किया गया था कार्ल वॉन डेरिस के द्वारा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो option number A Karl von Drais. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। देखो आपका कि green colour in Indian national flag signifies, Bharat के राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग का प्रतीक है, शूरता का, बलिदान का, सत्य का, या फिर धरती से संबंध तथा समृद्धि का। जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग है वो निम्न में से किसका संबंध है, किसके संबंध को दर्शाता है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बतानी है। तो देखिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज में जो हरा रंग है वो किसका प्रतीक है, तो वो प्रतीक है देखो आपका धरती से संबंध तथा समृद्धि का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी, धरती से संबंध तथा समृद्धि का जो है आपका संकेत है भारत के राष्ट्रध्वज में उपस्थित हरा रंग। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। यह है देखो कि who among the following is also known as iron man of India, निम्न में से कौन भारत के लौह पुरुष के नाम से भी जाने जाते हैं? लाल बहादुर शास्त्री, महात्मा गांधी, सरदार पटेल या फिर मोतीलाल नेहरू। निम्न में से किसे जो है देखिए आपका भारत के लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए भारत के लौह पुरुष के रूप में किसको जानते हैं, तो वो हो गए देखो आपके क्या होगा राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर सी सरदार पटेल। जो सरदार पटेल हैं इन्हें देखो लौह पुरुष के रूप में भी जाना जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि which of the following is considered the oldest oldest among the Vedas, निम्न में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद या फिर ऋग्वेद। निम्न में से कौन सा वेद जो है ये देखो आपका सबसे प्राचीन है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बतानी है। तो देखिए निम्न में से जो वेद सबसे प्राचीन है वो कौन सा है, तो वो है आपका देखो ऋग्वेद। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी ऋग्वेद, ये जो है सबसे प्राचीन वेद है। और सबसे नया वेद में याद रखिएगा अथर्ववेद है, ठीक है। सबसे नया या सबसे बाद का वेद बोलता है तो वो सबसे नया या सबसे बाद का वेद कौन सा है, तो आपका ये अथर्ववेद है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि is the highest mountain peak situated in India, Bharat में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। सतपुड़ा है, कंचनजंगा है, माउंट एवरेस्ट है या अनेमुड़ी है। निम्न में से भारत में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो चलिए सबको आंसर करिएगा। तो देखिए भारत में स्थित जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो कौन सी है, तो वो है आपकी कंचनजंगा। राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी कंचनजंगा। चलिए तो पंद्रह जीके के क्वेश्चंस आपके हो चुके हैं, अब आगे बढ़ते हैं और अब जो हम लोग देखो पंद्रह जीएस के क्वेश्चंस को कवर अप कर लेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जो कि देखो आपके यहाँ पे सेक्शन बी है। इसमें क्या है देखो जनरल साइंस के क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन टू थर्टी तक, सामान्य विज्ञान प्रश्न क्रमांक सोलह से तीस तक।
क्या दिया देखो, which one of the following disease is caused by virus. निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस के कारण होती है? जुकाम, टाइफाइड, मलेरिया या फिर हैजा। निम्न में से कौन सी बीमारी जो है देखो आपकी आपकी वायरस के कारण होती है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए वायरस के कारण जो होने वाली बीमारी है वो कौन सी है, तो वो है कॉमन कोल्ड। राइट आंसर क्या हो गया, तो ऑप्शन नंबर ए जुकाम। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो कि antibiotic penicillin is obtained from, रोग प्रतिरोधक पेनिसिलिन कहाँ से प्राप्त की जाती है? खमीर से, शैवाल से, फफूंदी से या फिर जीवाणु से। जो रोग प्रतिरोधक पेनिसिलिन है वो कहाँ से प्राप्त होता है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए जो रोग प्रतिरोधक पेनिसिलिन है वो आपका प्राप्त होता है फफूंदी से, मोल्ड से। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी मोल्ड्स, फफूंदी से जो है देखो आपका प्राप्ति होता है रोग प्रतिरोधक पेनिसिलिन का। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि यहाँ पर देखो आपका क्वेश्चन नंबर 18 है। Blood pressure is controlled by which gland, रक्तचाप किस ग्रंथि के द्वारा नियंत्रित होता है? एड्रिनल ग्लैंड या फिर देखो कॉर्पस लुटेम या फिर तो ये थायराइड ग्लैंड या फिर थाइमस। निम्न में से किसके द्वारा जो है देखो आपका रक्तचाप जो है किस ग्रंथि के द्वारा कंट्रोल होता है? तो देखिए जो रक्तचाप है, जो ब्लड प्रेशर है वो नियंत्रित किया जाता है एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा। राइट आंसर क्या होगा, तो option number A adrenal gland. चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है, यह है देखो लाइटेस्ट गैस is, सबसे हल्का गैस है, H C O two N या फिर ओ, मतलब कि हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर ऑक्सीजन। कौन सा जो है यहाँ पे देखो आपका सबसे हल्का गैस है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए जो सबसे हल्का गैस है वो आपका होता है हाइड्रोजन एच। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो option number A H hydrogen जो है, जो हाइड्रोजन है ये देखो आपका सबसे हल्का गैस है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। Which of the following is used in thermometer, thermometer में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? पारा, तांबा, सोना या चांदी। निम्न में से थर्मामीटर में जो है कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। तो देखिए थर्मामीटर में प्रयोग किए जाने वाला जो पदार्थ है वो कौन सा है, तो वो है आपका पारा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए पारा। जो पारा है इसका प्रयोग देखो आपका थर्मामीटर में किया जाता है। जिन्होंने अभी तक क्लास को सेशन को लाइक नहीं किया है वो जल्दी से लाइक बटन प्रेस करिए, उसके साथ साथ शेयर करिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ, और जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए तो आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इक्कीस नंबर सवाल पे। ये है देखो आपका कि H two O two is chemical formula for, H two O two का सूत्र है, किसका सूत्र है? हाइड्रोजन हाइड्राइड का, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का, हाइड्रोजन ऑक्साइड का या फिर पानी का। सबको पढ़ाया हुआ है और बहुत बार पढ़ाया है, ठीक है। अभी जो आपका रासायनिक सूत्र वाला क्लास लिया था उसी में सबको क्लियर किया था। चलिए सबको बताइएगा कि एच टू ओ टू जो है निम्न में से किसका रासायनिक सूत्र है। तो जो एच टू ओ टू है ये देखो सूत्र है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का। राइट आंसर क्या हो गया, तो option number B hydrogen peroxide, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है। यह है देखो कि atoms of atoms of the same element having different mass number are called. एक ही तत्व के परमाणु जिनका पिंड उनका अलग अलग होता है क्या कहते हैं?
न्यूक्लियॉन कहते हैं, न्यूट्रॉन कहते हैं, समस्थानिक कहते हैं या तत्वांतरण कहते हैं। तो देखिए atoms of the same element having different mass number are called, तो उनको देखो समस्थानिक बोला जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी आइसोटॉप्स समस्थानिक, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। Which of the following is most suitable for electric wiring. बिजली की वायरिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उपयोगी है? एल्यूमिनियम, लोहा, तांबा या कांसा। निम्न में से बिजली की वायरिंग के लिए जो सबसे उपयोगी है वो कौन सा है? तो देखिए बिजली की वायरिंग के लिए जो सबसे उपयोगी है वो है आपका तांबा धातु। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी तांबा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आपका। देखो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर दी हुई है, is essential in soil for plant growth. मिट्टी में पौधे उगाने के लिए का होना जरूरी है? ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का या हाइड्रोजन का। निम्न में से मिट्टी में पौधे उगाने के लिए किसका होना जरूरी है, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए मिट्टी में पौधे उगाने के लिए जिसका होना जरूरी है वो है देखो आपका नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन होगा तभी जाकर मिट्टी में पौधे उगते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी नाइट्रोजन। चलिए अगले क्वेश्चन को कर लेते हैं, जो कि दिया हुआ है देखो आपका question number twenty five, saliva helps in digestion of लार के पाचन में मदद करती है। प्रोटीन के पाचन में, तेल के पाचन में, फाइबर के पाचन में या फिर चर्बी के पाचन में। तो देखिए जो आपकी सलाइवा है, जो लार है, वो तो ऐसे स्टार्च के पाचन में सहायक होती है, पर जब आपका स्टार्च ना दिया रहे तो आपको किसी और के साथ चलना होगा, और वो देखो आपका यहाँ पे होता है फैट्स, चर्बी, ठीक है। जो लार है वो आपका फैट्स के पाचन में सहायक हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि snakes belong to which animal class, सांप किस प्राणी वर्ग में आते हैं? कस कशेरुकी में आते हैं या सरीसृप में आते हैं या स्तनपायी में आते हैं या फिर उभयचर में आते हैं। जो सांप हैं ये देखो आपके किस प्राणी वर्ग में आते हैं, ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। तो देखिए जो सांप होते हैं ना, ये आपके किस प्राणी वर्ग में आते हैं? तो जो सांप हैं वो देखो सरीसृप रिप्टाइल्स के प्राणी वर्ग में आते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी सरीसृप, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, which of the largest bone in the human body, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? ह्यूमरस है, रेडियस है, टीबिया है या फीमर है। निम्न में से कौन सी जो है देखो आपकी मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है? तो देखिए मनुष्य के शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी है वो है आपकी फीमर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी फीमर। जो फीमर है ये देखो आपकी मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है, यह है देखो ब्रोमीन is a, bromine एक मेटल है, उपधातु अपधातु है या देखो अधातु है या फिर देखो आपका प्लास्टिक है। जो ब्रोमीन है वो निम्न में से क्या है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए जो ब्रोमीन है ना, जो ब्रोमीन है ये एक नॉन मेटल, ये एक अधातु होता है, ठीक है। ब्रोमीन क्या है? तो जो ब्रोमीन है ये एक आपका नॉन मेटल, ये एक अधातु होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, A homogeneous mixture of two or more metals is called, दो या दो से अधिक धातुओं के समांगिक मिश्रण को क्या कहते हैं? ये जो है आप सबको यहाँ पर बताना है। पॉलीमर कहते हैं, मिश्र धातु कहते हैं, यौगिक कहते हैं या फाइबर कहते हैं। तो देखिए दो या दो से अधिक धातुओं के समांगिक मिश्रण को जो है मिश्र धातु के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी मिश्र धातु, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे जो कि देखो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी है। ये है देखो कि intensity of earthquake is measured on, भूकंप की तीव्रता पर मापी जाती है। छेदक स्केल पे, वजनी स्केल पे, रिएक्टर स्केल पे या फिर मार्कोली या फिर देखो मेरकाली स्केल पे। देखिए इंडियन आर्मी का जो क्वेश्चन होता है ना वो काफ़ी हद तक रिपीटेड ही रहता है, खास करके जीके जीएस। किसी एआरओ में किसी के पेपर मैच कर जाएंगे, कभी पहले वाला पेपर से ही आ जाता है, तो ये हमेशा देखने को मिला है। इसीलिए आप सब देखिए प्रीवियस ईयर जरूर करके जाइएगा, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो हैं वो इंडियन आर्मी में रिपीटेड होते हैं प्रीवियस ईयर से। तो देखिए भूकंप की तीव्रता पर मापी जाती है तो वो मापी जाती है रिएक्टर स्केल पे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी। चलिए तो आज के जो है थर्टी क्वेश्चंस आपको करवा दिए गए हैं ऑल ऑफ यू. जो हम लोग एवरीडे थर्टी क्वेश्चंस करते हैं प्रीवियस ईयर पेपर में वो आपके हो चुके हैं। सबको जरूर बताइएगा कि आज के थर्टी क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चंस को सही किया। मैंने आपको टारगेट दिया था ट्वेंटी एट का, आप सबने कितना स्कोर किया है सबको ही जरूर बता दीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास को, आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। अब सीधे आपसे मिलूंगा देखो कल दोपहर एक बजे, जब आएगी आपकी इंडियन आर्मी के जीके जीएस की क्लास। तो सीधे अब आपसे मुलाकात होगी कल दोपहर एक बजे, जब हम सब अटेंड करेंगे इंडियन आर्मी के जीके जीएस की class. All of you bye and good night. मिलते हैं आपसे सीधे कल दोपहर एक बजे।